नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस class में आधे अक्षर वाले बहुत सारे शब्दों का अभ्यास कराने वाले हैं। दोस्तों, इतना ही नहीं, इसमें दो अक्षर, तीन अक्षर, चार अक्षर यानी छोटा से लेकर बहुत बड़ा बड़ा शब्दों को मैंने बहुत ही आसान तरीक़ा से इस class में पढ़ाने का प्रयास किया है। दोस्तों देखिए, काफ़ी दोस्तों का कमेंट आ रहा था, रोज़ कमेंट आ रहा था कि सर आधे अक्षर वाले शब्द जो होते हैं वो मुझे पढ़ने में काफ़ी दिक्कत होती है, क्योंकि जो सिंपल शब्द है, जो सिंपल मात्रा वाले शब्द है, मैं उसको पढ़ लेता हूँ, लेकिन जो संयुक्त है, देखिए इसी को हम लोग संयुक्त अक्षर भी बोलते हैं, क्योंकि ये क्या है कि जब आधा और पूरा अक्षर मिलता है तो संयुक्त बनता है, ठीक ना, और संयुक्त शब्द भी होता है। तो दोस्तों इस class को आप बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा। यह class थोड़ा बड़ा हो सकता है क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारे शब्दों को पढ़ाने का प्रयास किया है। लगभग इसमें इतने शब्द हैं जितना आपको यूज में मिलेगा, उतने इम्पोर्टेंट सारे शब्दों को मैंने इस class में पढ़ाने का प्रयास किया है। तो आइए दोस्तों, हम लोग यहाँ से एक एक के शब्दों पर ध्यान देते हैं और पढ़कर देखते हैं। सबसे पहले हम लोग आधे अक्षर वाले शब्द यानी संयुक्त शब्द को हम लोग समझेंगे कि यह होता क्या है और क्यों आधा अक्षर होता है, क्यों आधा अक्षर मिलकर और उसका उच्चारण में अंतर आ जाता है। एक एक चीज़ को हम लोग बारीकी से समझेंगे। इसको आगे बढ़ाने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यहाँ पे नीचे देखिएगा, लाल रंग से सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक कर कीजिएगा तो वो काला हो जाएगा। यह उस दोस्तों के लिए है जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जो सब्सक्राइब कर लिए हैं उनके लिए ऑलरेडी वो काला दिख रहा होगा, तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जितना भी इम्पोर्टेंट class को कराऊं वह सबसे पहले आपको मिले। तो आइए हम लोग बिना देरी किए हुए अब इस class को शुरू करते हैं और समझते हैं एक एक चीज़ को। देखिए, जब किसी भी अक्षर में हम लोग सब जीरो से समझेंगे, शुरुआत से समझेंगे, खूब ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, थोड़ा समय लेकर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बड़ा भी हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे शब्दों को मैंने पढ़ाया है। तो पहले हम लोग जीरो लेवल से देखेंगे, यानी जो क से लेकर और ज्ञ तक हम लोग जो व्यंजन वर्ण लिखते हैं और जो स्वर वर्ण हम लोग लिखते हैं अ से लेकर अह तक। देखिए ये ध्यान देने वाली बात है कि जो हम लोग ये लिखते हैं, सबसे पहले ये समझना है कि इसका इस आधे अक्षर यानी संयुक्त शब्द में क्या उपयोग है। तो जो हम लोग क से ज्ञ तक लिखते हैं, जो व्यंजन वर्ण हम लोग बोलते हैं, तो उसका जब हम लोग उच्चारण करते हैं तो उसमें अ का उच्चारण होता है, ठीक है, और उसमें अ की मात्रा होती है, तभी हम लोग बोलते हैं ऐसे क, छ। आप इस पर ध्यान दीजिएगा कि जो आप क ख ग च छ ज ट ठ ड ये पढ़ते हैं, इसमें अ का उच्चारण होगा, इसमें दूसरा कोई मात्रा का उच्चारण नहीं होगा। देखिए, इसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो को बनाया है जिसमें आपको मात्रा को समझाया है और इसके बाद मैं फिर से प्रयास कर रहा हूँ कि अब मात्रा को भी एक बार फिर से आपको मैं अच्छी तरीक़ा से पढ़ा दूँ। तो इसीलिए बोलते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो क है इसमें अ की मात्रा है। जब इसमें से अ की मात्रा हम हटा देंगे तो ये हो जाएगा आधा और इसके उच्चारण में बिल्कुल अंतर हो जाएगा। देखिए, ये च में से हटा देंगे तो ये हो जाएगा आधा। वैसे ही ख जो हम लोग लिखते हैं ऐसे ख, इसमें से जब हम लोग हटा देंगे तो ये ऐसे हो जाएगा आधा। तो ये है आधा अक्षर, ठीक है। अब आधा अक्षर वाला शब्द कैसे होता है उसको भी हम आगे अभी पढ़ाएंगे। थोड़ा सा इसके उच्चारण पर ध्यान देंगे। ये क को हम लोग बोलते हैं क, ठीक है, क, लेकिन इसका जब हम लोग उच्चारण करेंगे तो इसका उच्चारण तेजी में करेंगे क क, इसका उच्चारण ऐसे च, जैसे बच्चा चा, यानी च का उच्चारण इतना तेजी में होगा कि उसमें अ का मात्रा आएगा ही नहीं। उसमें अ के अलावा अब जो दूसरा मात्रा जुटे अगले अक्षर में उसका उच्चारण होता है। देखिए, अभी जो हम समझा रहे हैं बहुत सारे दोस्तों को अभी समझ में अच्छा तरीके से नहीं आ रहा होगा, क्योंकि एक एक स्टेप को हम जैसे जैसे आगे बढ़ाते जाएंगे आपको समझ में आते जाएगा। तो थोड़ा सा पूरा कंटिन्यूअस वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, ध्यान से देखिए। अब इसका अगला स्टेप हम लोग समझेंगे। जैसे हम लोग ग लिखते हैं ऐसे ग, तो इसका आधा क्या हो जाएगा ऐसे, यानी ये आकार हट जाएगा, ये हो जाएगा ग, ठीक है, ग। वैसे ही हम लोग न जो लिखते हैं ऐसे न, इसका आधा कैसे हो जाता है, ऐसे हो जाता है। तो ये आधा अक्षर ऐसे ही क से लेकर ग तक होता है, ठीक है। और जो स्वर वर्ण होता है उसका आधा नहीं होता है, उसका आधा नहीं होता है क्योंकि वो खुद स्वर वर्ण है और वहीं किसी भी अक्षर में लगकर और वो शब्द का निर्माण करता है। तो यहाँ पे जो ये शब्द एक लिखा है अग्नि, ठीक है, अब शब्द पे हम लोग समझते हैं। मैंने पहले छोटे-छोटे शब्दों को पढ़ाने का प्रयास किया है, जैसे दो अक्षर वाले शब्द हैं, ऐसे ही तीन अक्षर वाले शब्द हैं। आपको इस class में इतना शब्द मिलेगा जितना आपको लगभग हिंदी पढ़ते समय यूज में आता है, ठीक है। इसलिए इस class को देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए जो अग्नि लिखा है ये कैसे लिखा है, ठीक है। यहाँ देखिए जो अग्नि लिखा है अ और ये देखिए ग का आधा लगा है, ऐसे ग और न पूरा है, ठीक है। और इसमें क्या लगा है, मात्रा लगा है छोटी ई का, ठीक है। मात्रा भी मैंने पढ़ाया है। तो इसमें छोटी ई का जो मात्रा लगा है तो इसको हम लोग कैसे पढ़ते हैं, अग्नि। और यहाँ पे ग जो देख सकते हैं, ये जो ग है इसका उच्चारण बहुत ही तेज़ी से होता है, ठीक है। इतना तेज़ी से होगा कि इसमें आपको मात्रा का पता ही नहीं लगेगा। अग्नि, देखिए अग्नि, ग ग का उच्चारण बहुत फास्ट में होता है, यानी इसमें से अ की मात्रा हट गया रहता है। इसको और अच्छा तरीका से हम लोग अगले अगले शब्द पे समझते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है अन्न, अन्न, देखिए अन, अन्न नहीं पढ़ेंगे हम लोग, क्या पढ़ेंगे, अन्न। यहाँ पे न, आधा न और पूरा न, देखिए ये मिलकर क्या बना है, देखिए न न संयुक्त है, तो इस न पे जोर लगेगा। और आप उच्चारण पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे डबल न, दो ठो न का उच्चारण भी होगा, अन्न, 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 ऐसे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए अच्छा जो लिखा है, अच्छा, ये छा पूरा बुला रहा है, ठीक है, अ भी पूरा बुला रहा है, लेकिन च जो है इतना तेजी से बुला रहा है कि इसका उच्चारण जो है बहुत ही तेजी से हो रहा है, पता ही नहीं लग रहा है, लेकिन च का उच्चारण इसमें हो रहा है। अच्छा, अच्छा, देखिए च, अच्छा, और च का उच्चारण इसमें हो रहा है। तो क्या है यह, आधा च है, क्या है, आधा च है। ऐसे ही यहाँ पे है अंत, क्या है, अंत। देखिए अ और त का आपको खूब ध्यान से सुनाई दे रहा होगा कि अ और त क्या है, पूरा है, लेकिन न जो है आधा है, इसलिए न का उच्चारण फास्ट में हो रहा है। तो आपको इतना शब्द जब आप देखें तो आपको यह समझ में आया होगा कि जो आधा अक्षर होता है उसका उच्चारण कैसे होता है, तेजी से होता है, फास्टली होता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि उस शब्द में वो अक्षर है ही नहीं, लेकिन उसमें छुपा हुआ रहता है, क्योंकि जब हम उसका उच्चारण करते हैं तो उसमें उसका उच्चारण होता है। तो जब आपको कोई लिखने के लिए बोलता है, देखिए लिखने के लिए भी बहुत सारे दोस्तों का बहुत समस्या है। बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं कि सर हमको लिखने नहीं आता है, तो कहाँ से लिखने आएगा आपको। जब हम पढ़ाते हैं तो उसको आप बहुत बारीकी से नहीं समझते हैं, क्योंकि मैं उसमें लिखने के लिए भी बताता हूँ और अलग से मैं लिखने वाला भी वीडियो अलग से मैं बनाऊँगा, उसका भी मैं क्लास सीरियल वाइज कराऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको क्या बोलेंगे, अल्प, अल्प, अलप, अलप नहीं बोलेंगे। अगर हम ल का उच्चारण पूरा करते तो कैसे बोलते, अ, ल और प, लेकिन यहाँ ल जो है क्या है, आधा जब हो रहा है तो इस ल का उच्चारण यानी ल में से अ हट गया, अल्प, अल्प, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए यहाँ पे अल्प, अग्नि, अन्न, अच्छा, अंत, ठीक है। ऐसा ही कुछ और शब्द है, उसका हम उच्चारण कर रहे हैं और आप उसको थोड़ा सा समझिए। इसके बाद फिर हम लोग तीन अक्षर वाले शब्द को इसी में आगे जब हम लोग देखेंगे तो उस पर हम लोग विशेष रूप से चर्चा कर कर के पढ़ेंगे। थोड़ा सा हम लोग इसको पढ़ कर देखते हैं जो दो अक्षर वाले शब्द है इसको। आत्मा, आर्य, आर्य, देखिए रेफ का भी मैंने class कराया है, र का भी मैंने class कराया है, वो जस्ट पाँच सात दिन पहले, दस दिन पहले उस class को मैंने अपलोड किया है, वहाँ से प्लेलिस्ट से आप जाके देख सकते हैं। आस्था, आस्था, ठीक है, एप, एप, कच्चा, कच्चा, आपको भी साथ में बोलना है, इस चीज़ को समझना है। जब तक आप बोलिएगा नहीं तब तक आपका जीभ जो है वो टूटेगा नहीं। टूटने का मतलब है कि वो फ्लुएंट, जो फ्लुएंट बोला जाता है उस टाइप से जब आप बोलिएगा तो आपका बोलने के तरीका से ही आपको समझ में आएगा और बोलने भी आएगा। कक्ष, क्या है? कक्ष, सॉरी कक्ष नहीं, कक्ष, कक्ष, कच्छा, कच्छा, इसको क्या बोले? कच्छा। और एक जो कक्षा लिखा रहता है ऐसे, ये कक्षा है, इसको भी मैं आगे बताऊंगा ये क्या है कक्षा, लेकिन इसको बोलें कच्छा। कत्ल, कत्ल, कन्या, काव्य, काव्या, कब्ज, कब्जा, कष्ट, कृष्ण, कृष्णा, क्लास, क्या, क्यारी, क्योंकि, क्योंकि, क्यों, क्यों। देखिए क का उच्चारण देखिए, क्यों, क का उच्चारण कितना तेजी से हो रहा है। क्रांति, क्रा, देखिए पदेन र का भी मात्रा मैंने पढ़ाया है, ठीक है, जो नीचे र लगता है जैसे क में लगा हुआ है, इसका भी आप स्पेशल वीडियो है देख सकते हैं। तो यह है क्रांति। खट्टा, खट्टा, खत्म, खंबा, खंबा, ठीक है। जब अनुस्वार का जब मात्रा, चंद्रबिंदु का मात्रा मैंने पढ़ा रहा था, उसमें भी ये जो म का यहाँ पे जो खंबा देख रहे हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, खंबा, ठीक है। तो ये मैंने उसमें विशेष रूप से पढ़ाया है, उसको भी आप देख सकते हैं। ख्वाब, ख्याति, ख्याति, ख्याल, देखिए ख्याल नहीं पढ़ेंगे इसको, क्या पढ़ेंगे? ख्या, ख्या, ख को तेजी में पढ़ेंगे, ख्या। ख के साथ जो अक्षर लगा हुआ है उस पर हम लोग ध्यान देंगे। ख के साथ क्या लगा है? या लगा है, तो ख्या ल, ख्याल ऐसे पढ़ेंगे। और गट्ठर, गड्ढा, गन्ना, गब्बर गब्बर, ब, देखिए ब पे कैसा, गब्बर, यहाँ पे आपको ओठ पे ध्यान दीजिए कि इसका उच्चारण कैसे, गब्बर, यानी ब का दो उच्चारण हो रहा है, ब ब ब, गब्बर, ठीक है। गिप्पी, गिल्ली, गुत्थी, गुप्त गुप्त, गुब्बारे, गुल्ली, गुल्लू, गृह, ग्रह, ग्वाला, गुस्सा, घृणा, चक्र, चंपा, चेष्टा, छिद्र, छुट्टी, जख्म, जज्बा, जन्म, ज्योति, ज्वार, ज्वाला, झुंड, टैक्स, टेंट, टेस्ट, ठप्पा, तन्य, तन्वी, तान्या, ताम्र, तीव्र, तृप्ति, तृष्णा, थम्स, दिल्ली, दिव्य, दुष्ट, दृश्य, दृष्टि, दोस्त, द्रोण, द्वार। देखिए द्वार, इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, इसको हम लोग फिर से बता रहे हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, द, ऐसे आधा द वा र। एक इम्पोर्टेंट चीज़ आपको बताना भूल गए हैं कि जो हम लोग आधा शब्द लिखते हैं ना, उसमें नीचे हलंत भी दे देंगे। जैसे क में ऐसे नीचे अगर हम लोग हलंत दे देते हैं, ऐसे इसको हलंत बोलते हैं, तो ये क क्या हो गया, आधा हो गया। या इसी को हम लोग ऐसे लिखें या क के नीचे ऐसे हम लोग दें, ठीक है। जैसे द्वार देख रहे हैं ना, और भी शब्द है, इसको हम लोग देखते हैं। धक्का, धर्म, धैर्य, ध्यान, ध्रुव, ध्वज, निश्चित। निश्चित। देखिए ये तीन अक्षर वाले शब्द है, इसमें कुछ तीन अक्षर वाले शब्द हैं दोस्तों। अब ये class बहुत ही बड़ा हो जाएगा। तीन अक्षर वाले शब्दों का एक अलग मैं class अब बनाऊंगा, क्योंकि तीन अक्षर वाले भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें भी बहुत सारे शब्दों को मैं पढ़ाऊंगा। तो आज के इस class में दो ही अक्षर वाले आप शब्द पढ़ें, अगले class में मैं तीन अक्षर वाले शब्द को पढ़ा दूंगा, फिर उसके अगले class में चार अक्षर वाले, क्योंकि मैंने इतना ना शब्द लिख लिया है कि जितना आपको ज़रूरत पड़ेगा, यानी हमेशा जो शब्द आपको परेशान करता है लगभग सभी शब्दों को मैंने लिख लिया है, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए। नक्शा, नस्ल, नित्य, निश्चय, नुस्खा, पत्नी, पिंटू, पुष्प, प्यार, प्रभु, प्रश्न, प्राप्त, प्रीति, प्रीति, प्रेम, पक्षी। यहाँ पे देखिए ध्यान देना है, पक्षी जो लिखा है ये कैसे लिखा है, देखिए ये जो है प, ये आधा क और तालव्य श। जैसे कि आप जानते हैं कि ये क और तालव्य श मिलता है तो एक संयुक्त अक्षर बनता है, जिसको हम लोग ऐसे बोलते हैं, संयुक्त छ बोलते हैं। इसका इंग्लिश जो होता है के एस एच होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं पक्षी। क्या है? पक्षी। फर्ज, फ्लैट, फ्रूट्स। फ्रूट्स देखिए यहाँ पे अभी जैसे हम बताएं, ये हलंत लगा है ट में, ये ट में क्या लगा? हलंत लगा, देख सकते हैं आधा ट है ये, तो आधा के लिए हलंत भी हो सकता है, ठीक है। बच्चा, बच्चे, बल्कि, और भी शब्द है उसको भी हम लोग देखते हैं। बल्ला, बस्ती, ब्लड। ब्लड देखिए ब को तेज में पढ़ेंगे, ब्लड। ब्लॉक, ब्लॉक ये क्या है? केवल चंद्र है, इसका उच्चारण औ के रूप में होता है, ठीक है, ब्लॉक, लेकिन पूरा औ नहीं होता है, ब्लॉक ऐसे हम लोग बोलते हैं। उसको भी मैं पढ़ाऊंगा, उसका भी स्पेशल एक मैं class कराऊंगा आपके लिए। ब्लॉग, भक्त, भक्ति, भ्रष्ट, भ्रांति, मक्का, मक्खी, मक्खी, मस्त, मस्ती, मूर्ति, मृत्यु, मैक्स, युक्त, युद्ध, योग्य, योद्धा, रक्त, रस्सी, राज्य, रास्ता, रिक्त, रिक्शा, रुद्र, रूप। देखिए रू और रू में अंतर हम बताए थे, ठीक है। र का रूप बताए थे छोटा उ और बड़ा उ के साथ, उसका भी मैंने class कराया है। लक्ष्य, लज्जा, वक्त, वक्ता, वस्तु, वाक्य, वाक्य, व्यक्ति, व्यक्ति, वक्त, शस्त्र, शास्त्र, शास्त्री, शुरू, शुष्क, शून्य, शून्य, संज्ञा, सब्जी, जो सब्जी हम लोग खाते हैं, स्टेज, सच्चा, सत्य, हल्का, हल्दी, हस्त, हिस्सा, हुस्न, हेल्थ, हेल्प, हफ्ता और लास्ट है हम। तो दोस्तों अब इसका अगला पार्ट, सेकेंड पार्ट आपको अगले class में मिलेगा, जो तीन अक्षर वाले कठिन से कठिन संयुक्त अक्षर वाले आधे अक्षर वाले शब्दों को मैं पढ़ाऊंगा। तो अभी भी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए आज का class यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।